हेलो फ्रेंड्स वेलकम इन उपल मैंथमेटिक्स स्टार्ट करते हैं करांट फियर 17 ए 18 इंग टूबर 2022 को ठीक है तो हमारा फर्स्ट कोशन है विच कंट्री वॉमें एशिया कप 2022 कौन सी कंट्री ने जीता तो यह जीता है इंडिया ने ठीक है इंडिया ने यह जीता है फाइनल में इंडिया ने शिरलंका को रहा है 8 विकट से इंडिया ने यह टाइटल 7 टाइम जीता है 7 टाइम T20 और इस वार का T20 फॉर्मेट में था यह वर्ल्ड एशिया कप T20 फॉर्मेट में था यह याद रखना आपने और यहां होस्ट कंट्री कौन सी बंगलादेश और प्लेयर ऑफ फाइनल मैच कौन थे ठीक है रेनुका सिंग और प्लेयर ऑफ दा सीरीज कौन थे दिपती शर्मा विच इन विच कंट इन विच सीट ऑफ माचल प्रदेश पी ए मोदी है इनगुरेटेड इंडिया इंस्टिटूट ऑफ इन्फॉमेशन ऑफ टेक्नॉलजी आ और सीम हमाचल प्रदेश के जैराम ठाकर और कैपिटल दो हैं समर में शिमला और विंटर में धर्मशाला और गवर्णर रजेंदर और रेला विच कंट्री है लाउंच इट्स फर्स सोलर अब्जरवेटरी कौफा वन फर्स अब्जरवेटरी सोलर अब्जर मतलब जो सोलर्य तो अब्जरवेट करने के लिए कोफा वन किस कंट्रीन ने लॉंच किया तो बर चाइना ने की चाइना ने रूgरोल 편 इन यह मूनक्त इवेल्ट वोमेन की रूरल वूमेन को भी प्राब्लम आती है काम में ठीक है तो इस बार की थीम थी रूरल वूमेन कल्टिवेटिंग फूड कल्टिवेटिंग गुड फूड फूड फूर ऑल 17 प्रवासी भारते दीवस to be held at which city in January 2022 हमारे विदेश मिनिस्टर जैशंकर परशाद इनके ऑफिस से नाउस हुआ है जो इस बार का प्रवासी भारते दीवस से यह मनाय जाएगा इन दोर में ठीक है यह क्यों मना जाता है क्योंकि 9 जनवरी के दिन यह 9 जनवरी को मना जाता है 9 जनवरी के दिन महत्मगादी साथ अफरिका से इंडिया आए थे विच स्टेट लाउच फुटबाल फॉर आल इनिशेटिव फुटबाल फॉर इनिशेटिव किस स्टेट ने लाउच किया यह लाउच किया उडिशा ने उडिशा के सीम है नवीन पतना है और कैपिटल है गवनेश्वार गॉर्मेट ऑफ इंडिया फॉर्स्ट संस्पेंशन ब्रिज ऑन विच रिवर इंडिया जनी फॉर्स्ट संस्पेंशन ब्रिज कौन सी रिवर पे बनेगा यह बनेगा कृष्णा रिवर में कृष्णा रिवर में यह दुनिया का दूसरा है और इंडिया का पहला और इसमें लागता है कि अबाउट 1082 क्रोड वर्ल्ड फूर्ड अब्जर्वड वर्ल्ड फूर्ड अब्जर्वड अन 16 अक्तूबर और इसकी थीम है no one should be left behind no one should be left behind which state top in the public affair index 2022 public affair index 2022 में कॉंसी स्टेट ने टॉप किया है यह दो category में था big state और small state big state में हर्याना ने टॉप किया और small state में सिक्की में who got the booker prize for 2022 booker prize कि इन्हों ने जीता 2022 का शेनान करुना तिलिक यह शिरलंका के राइटर है ठीक है इनके इन्होंने novel लिखा The Seven Moons of Mali Almeida ठीक है यह हर साल English वाल English novel को मिलता है ठीक है और यह 1969 में स्टार्ट हुआ था booker prize who is appointed as a brand master of bandan bank bandan bank के brand master की ने बनाया गया है soraf ganguli को soraf ganguli पहले bcccii के president थे अब bcccii के president है rozer bini who has elected as the prime minister of sweden in october 2022 sweden के prime minister कौन elect हुए है ulfa karetson यह किस party से related है moderate party तो इससे पहले कौन से यह किन की जगा ले रहे है यह ले रहे है Magdalena Anderson यह पहली female prime minister थी sweden की which has become the first state in India to start medical study in Hindi medical study in Hindi कौन सी state सबसे पहले launch कर रही है मद्यपरदेश ठीक है मद्यपरदेश की capital भौपाल और CMA शिवराज सिंग चोहान गवर्णर मंगु भाई जगन भाई पतेल where was the 19th General Assembly of Interpol held in October 2022 19th General Assembly 2022 का होने जारी है October की तो यह होने जारी है इंडिया की ठीक है New Delhi में होने जारी है 18-21 October New Delhi में ठीक है Interpol who has been awarded with the Sports Journalist Federation of India जानी जो sports की news है ठीक है उनको परसारिच करने के लिए किने अवार्ड मिला है कि जनलिस्ट को यह मिला है परकाश पादुकोन को यह सिर्फ दूसरा अवार्ड है 2019 का अवार्ड है 2022 का नहीं मिला क्योंगी क्रोना की वज़ी से यह अवार्ड मिले नी थे तो 2019 का अवार्ड मिला परकाश पादुकोन को और इससे पहले जो फरस्ट प्राइश था जो फरस्ट मिला था वो भी जाला विजय अमरित राज विजय अमरित राज पहले है दूसरे परकाश पादुकोन what rank India got what rank did India got in the world in terms of the fish production fish production में इंडिया का rank कॉ 한 सा है third India का rank को न है third है first पे को न है China second में Vietnam इंडिया न्यवी सेंपियों किंपेंशिप्सिप इन एक तूबर India सेलिंग नेवी सेंपिंशिप रही है तो ये धी है केरला international day of the reduction of the poverty जानि poverty को खतम करने के लिए लोगों को रुजगार देने के लिए यह दिन कम मना जाता है यह मना जाता है every year 17 of October इस बार की theme थी dignity for all in practice which country will host 2022 Asian football confederation Asian football इस बार कौन सी country host करेगी 2023 का Qatar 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 ठीक है Qatar करेगी पिछली बार ठीक है 2019 में UAE में हुआ था और Qatar ने जीता था और यह four year में एक बार होता है तो इस तरह हमारे 17 और 18 October के grand fair complete होते हैं thanks for watching and subscribe the channel share with your friends